गुड मॉर्णिंग टोल अफ यू लास्ट चेप्टर थार्ड इमन डवलप्मेंट कम्प्लीट हो गया था उसके जो शोर्ट कोर्शन अंसर्स बुक की में एक्सेसाइज में गिवन है आयो आप सो आपने को कर ली होंगे और जो एंसर्ट की कोर्शन से जो आपके बीच में ट भी आपकी नोटबुक चेक होगी और अगर आप नोटबुक कम्प्लीट नहीं करते हैं तो इसकी डारेक्ट आपका मैसेज आपके पैरेंट्स को बेजा जाएगा तो उसके साब से आप अपना टाइम लीज को कम्प्लीट कर रहे हैं आज हम नेक्स चैप्टर स्टार्ट कर अपनेंट्ट रहे जहां पर भी कुछ लोग रहना स्टार्ट कर देते हैं उसको हम सेटलमेंट बोल देते हैं और जब हम सेटलमेंट की बात करते हैं तो देखे स्टार्टिंग में आपके पास मैक्सिमुम पोपॉपुलेशन ने जो है रूलर एरिया में रहती थी गाउं म convert हुई एक urban area में तो यहां से बात आ जाती है कि type of human settlement की बात करते हैं तो दो आपके बस type आ जाती है एक ruler settlement और एक urban settlement यही मैं starting में बताया था कि अगर हम इसकी पहले बात करते हैं तो सारे की सारी population आपकी ruler settlement के अंदर आती थी फिर जैसे जैसे development हुआ तो इसकी categorization हो गया ruler settlement and urban settlements वहाँ पर आपने किस base पर categorize किया गया था तो फर्स्ट पार्ट के अंदर आप उसको साथ साथ read करेंगे कि उसके अंदर बताया था occupation क्या करते हैं ठीक है अब एक तो occupation की बात आती है और दूसरा आ जाती है population की बात आ जाती है तो occupation जो है वो ruler settlement कौन से occupation करती है mainly involved in primary activities mainly कि के अंदर involved होती है परात्मी क्रियाओं के अंदर involved होती है primary activities में आप जानते है agriculture आ गया आपका fishing आ गया lumbering आ गया तो जो अब हमें जब human settlement की ruler settlement की बात करते हैं तो जब human mound area में जाएंगे जब desert area में जाएंगे plateau area में जाएंगे plain area में जाएंगे coastal area में जाएंगे तो वो जो ruler settlement है उनकी primary activities चेंज ओपती चली जाती है जैसे coastal area वाले जो ruler settlement है they involved in fishing human mountain वाले जो area है party area है वो involved होते हैं lumbering में collection of woods में materials में उनको market के अंदर sale करते हैं हम अपने plain area के अंदर बात करते हैं तो they involve in agriculture ठीक है अब next यहां पर आ जाता है difference between यह आपका long question five marks का भी यहां से बनेगा कि right the difference between ruler settlement and urban settlement तो दूसरा एक population वाला point भी है यहां पर और वो इसके अंदर भी आएगा कि ruler settlement mainly involved in agriculture और primary activities and urban settlement mainly involved secondary and nursery activities याने कि दृत्विक और तृत्विक क्लापों में आपकी जो urban population है वो involved होती है आप secondary urban population का देखे सौनी पर जो city है यहां पर mainly population involved है किसके अंदर है या तो industries के अंदर involved है secondary sector के अंदर involved है या तरसी सेक्टर के अंदर involved है transportation हो गया communication हो गया ठीक है तो इस तरह के activities के अंदर यह involved है ruler settlement supplies food and other raw material to the people to urban settlement ruler settlement क्या करता है जो raw material जो हम starting में बात करते है food हो गया या और कोई raw material हो गया जैसे milk हो गया यो और कोई product हो गया वो urban settlement को कौन provide करता है ruler settlement clear और cities क्या provide करती है goods and services जो उसको convert करके तयार करते है जैसे for example ruler settlement ने milk provide किया तो cities ने urban area के अंदर क्या क्या उसको convert कर दिया एक sweets के अंदर और वो फिर वहाँ से उसको service provide किये ठीक है अब फिर ruler settlement के हम बात करते हैं तो economic activity totally वो depend करते हैं अपनी लेंड के उपर अपनी उससे अउन की family होती है वो उसके उपर depend करती है हाँ अलग-अलग rule zar settlement के हम बात करते हैं तो land size का फ़रगा जाता penso किसी के पास जमीन ज्यादा होती है, किसी के पास जमीन कम होती है अर्बन की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर जो है compared to ruler settlement लोगों के पास जमीन बहुत कम होती है आप देखते हैं गाओं के अंदर तो घर बहुत बड़े बड़े होते हैं लेकिन अर्बन एरिया के अंदर उनके जो घर हैं वो काफी छोटे होते हैं पोपलेशन इंक्रीज होती चली जाती है फैसिलिटीज के उपर भी उनका एफेक्ट पड़ता है रूलर पीपर आर लेस मॉबाइल एंड देर सोशल रिलेशन आर इंटिमेट हम अर्बन पोपलेशन की बात करते हैं तो लाइफ बहुत ज़्यादा फास्ट और कॉम्पलेक्स है इसके कम्पेरिज में रूलर जो पोपलेशन है गाओं की जो जनसे क्या उनकी लाइफ बहुत ही सिंपल है और सोशल रिलेशन कमपेर टू अर्बन बहुत स्ट्रॉंग रहते है ठीक है इसके अलावा पॉइंट लिख सकते हैं कम्मुनिकेशन की बात आती है कम्मुनिकेशन रूलर सेटलमेंट के अंदर कम्मुनिकेशन फैसलिटी बहुत कम है Urban Settlement के अंदर Communication Facility बहुत अच्छी है अब यहाँ पर Transportation की बात आजाती है Ruler Settlement के अंदर Transport Facility इतनी बेटर नहीं है Urban Population Settlement के अंदर Transport Facility बहुत अच्छी है बाकी Facilities के आप यहाँ पर Point लिख सकते हैं Electricity हो गया, Education हो गया, Sanitation हो गया, Water Supply हो गया They are better in Urban Settlement compared to the Ruler Settlement Ruler Settlement के तुलना में Urban Settlement के अंदर यह सारी जो है Facilities काफी ज़्यादा अच्छी है तो इस तरह से आप इसके अंदर Difference के Minimum Six Point यहाँ पर आप मैंशन करेंगे Next आ जाती है Factor Determining the Type of Ruler Settlement कौन-कौन से Factor हैं जो Determine करते हैं Ruler Settlement को देखो तीन Factor है Physical Factor, Ethnic या Culture Factor और Security Factor Physical Factor के हम यहाँ में बात करते हैं Climate यहाँ पर एक आ जाता है Important एक आ जाता है आपका Relief उचाबच आ जाता है ठीक है तो देखो जो Population है जो कईसी भी अरिया में जो स्टार्टिम हमाले के अंदर भी गाउं है Desert Area के अंदर भी गाउं है, Coastal Area के अंदर भी गाउं है Plateau Area के में अंदर भी गाउं है, Plain Area के अंदर भी गाउं है तो climate उसके ओपर effect डालता है नाई तो लोग जादा थनड़ एरिया में रहना पसंद करते हैं नाई जादा गरम में जहाँ moderate normal सा temperature रहता है उस एरिया में लोग ज़्यादा रहना पसंद करेंगे ठीक है रिलीफ आपका हो गया माउंटेन एरिया में आम देखते हैं पोपुलेशन कंपेर टू दे प्लेन एरिया बहुत कम है अरुनाचल परदेश की डेंसिटी सबसे कम है अरुनी 17 परसंट पर स्पेर किलोमेटर रहते हैं ऐसे जमू कश्मिर, उत्राखान, अगर हम सभी हिमालन स्टेट्स की बात करें तो वहाँ पर पोपुलेशन कंपेर टू अरुनाचल पंजाब, उत्रप्रदेश, पिहार, शत्तिसगर्ड इनके कंपेरिजन में काफी कम है क्योंकि यहाँ पर क्लाइमिट भी उनके फेवरेबल है दूसरी अगर हम यहाँ बात करते हैं कि यहाँ पर जो फैसिलिटीज भी उनके कंपिरिजन में बहुत ज्यादा अच्छी है ठीक है और ज्यादा अच्छी होने के रिजन भी कि माउंटई नीर इरिया में में इंड़स्ट्टी नीए है इंड़स्ट्ट्र नीयए जados जब नहीं है गाउं के पकवाडे में मैक्सिम एरिया में एक रिलिजन के लोग ज़ादा रहते हैं यह एक कास्ट के घर है तो उसी कास्ट के घर आपको उसे प्रोपर एक पार्ट में गाउं के एक पार्ट के अंदर मिलेंगे ठीक है कुछ एरिया जो सेट अप होते हैं वो मेल लिए आपक इसके ऊपर ही सेट अप होते हैं तो यह आपको कल्च्रियर अफेक्टर आगा करते है। हानों हम सेक्योटी हरी है। हम स्बाहर दूडियों की है। अपने स्टेट्स पंजाब अरियान उतरपरदेश वेस्ट उतरपरदेश की बात करते हैं तो यहां पर सेक्रिटी उनके कंपरेजन में बहुत ज़्यादा है तो पोपुलेशन वहां से भी हां पर माइगरेट ओरी है और यहां रहना पसंद करें कि कि यहां भी उनको जॉब मिल रही है काम भी मिलता है तो सेक्रिटी फैक्टर भी बहुत ज़्यादा इंपर्टन रोल प्ले करता है इसके लावे अगर आपके फैक्टर जैसे लास्ट पार्ट के अंदर करवाए थे तो इस तरह से टोटल इसके आपने फाइफ एक्टर्स मिनिमम्म कोश्टन के अंद आप इनको फैक्टर्स को एक्स्प्लेइन करेंगे थेंक यू और टॉपी को रीड करेंगे